हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं Mj और जैसे कि देख रहे हो हमारे यहाँ तो गुलाब की बहार निकली हुई है, यानी कि बहुत सारे फ्लावर्स फ्रेंड्स गुलाब के ऊपर हो रहे हैं। तो ये जो प्लांट है बारिश की सीज़न में तो हर बार मेरे यहाँ बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग्स देता है और इस बार भी ये प्लांट ने मुझे बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग्स दी है। विंटर सीज़न से भी ज़्यादा फ्रेंड्स फ्लावर्स की क्वांटिटी जब मेरे यहाँ होती है गुलाब की, वो है मानसून की सीज़न। यानी कि अभी अब समझ लीजिए अभी अगस्त सितंबर तक ये जो प्लांट है मुझे बहुत अच्छी फ्लावरिंग्स देगा और ढेर सारे फ्लावरिंग्स देगा। और जैसे ही सीज़न चेंज होगी तब इसकी फ्लावर्स की क्वांटिटी जो होती है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी, लेकिन फिर भी विंटर सीज़न में भी ये कुछ यही हिसाब से मुझे ब्लूम्स देता रहेगा। अप टू मार्च महीने तक ये जो प्लांट्स हैं मुझे रेगुलरली फ्लावरिंग्स देते रहेंगे। अब बात आएगी फ्रेंड्स, हमारे जो बहुत सारे व्यूअर्स ऐसे हैं जो मुझे इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज किए हैं, मुझे यूट्यूब पे भी बहुत सारी कमेंट्स आई है, लेकिन मैंने कमेंट्स का रिप्लाई, यूट्यूब पे मैसेज का रिप्लाई अभी तक नहीं दिया। बहुत सारे मेरे व्यूअर्स सोच रहे होंगे कि एक हफ्ते से Mj ने कोई भी रिप्लाई नहीं दिया, क्या कर रहे हैं। तो आप सभी को पता है फ्रेंड्स कि लास्ट वीक मेरे यहाँ जो केज का काम है वो केज का काम फ्रेंड्स मैंने यहाँ कंप्लीट किया। जैसे कि देख रहे हो लास्ट वीक पूरा यही केज के काम में मेरा निकला है और जो प्लांट्स का वगैरह अरेंजमेंट वगैरह मैंने किया तो वो सारी चीज़ें मैंने की। और सैटरडे संडे अचानक इमरजेंसी में मुझे जाना पड़ा मेरे फैमिली के काम से, तो इसीलिए सैटरडे और संडे ये दो दिन भी फ्रेंड्स मैं फ्री नहीं था। बहुत सारे मेरे व्यूअर्स वेट कर रहे होंगे संडे अपडेट का, संडे लाइव का, लेकिन मैं नहीं हो पाया। मैंने कोशिश की, मैं ट्राई, मैंने ट्राई की कि शायद संडे लाइव हो जाऊं शाम को, लेकिन तब भी फ्रेंड्स मैं नहीं कर पाया। तो उसके लिए सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आप सभी को दिल से सॉरी बोलना चाहता हूं, मुझे माफ़ कर दीजिए, क्योंकि आ, थोड़ा सा टाइम का शेड्यूल ऐसा था, थोड़े से संजोग ऐसे थे कि मैं आ, नहीं अपडेट कर पाया, वीडियोस नहीं बना पाया। तो आज की वीडियो स्पेशली फ्रेंड्स हमारे रोजेस के ऊपर होगी, लेकिन मैं आपको मेरे प्लांट गार्डन में जो भी प्लांट्स फ्लावरिंग्स दे रहे हैं, वो फ्लावरिंग्स देने वाले जो भी प्लांट्स हैं वो मैं आपके साथ अपडेट कर दूंगा। बहुत सारे लोगों के यहाँ फ्रेंड्स ये जो एडेनियम है, एडेनियम ब्लूम्स नहीं करते मानसून की सीज़न में, लेकिन ये जो मेरा एडेनियम है मानसून की सीज़न में भी फ्लावरिंग्स दे रहा है। और वो क्यों दे रहा है उसका सीक्रेट यही है कि ये जो प्लांट है ये सैंड में लगा है। सैंड एक ऐसा मीडियम है जो एडेनियम्स को सारे सीज़न में चलेगा, मानसून्स हो, विंटर्स हो या तो समर्स हो, सारे सीज़न में ये प्लांट आपको बहुत ही अच्छी ग्रोथ करके दे पाएगा। अब दूसरे जो प्लांट फ्रेंड्स मेरे यहाँ जो ब्लूम्स दे रहे हैं वो है ये परसुलेन के प्लांट। जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड्स, ये परसुलेन के प्लांट के ऊपर बहुत सारे ब्लूम्स लगे हैं। ये जो परसुलेन के जो प्लांट्स हैं फ्रेंड्स, इसकी मैंने कटिंग्स लगाई थी मेरे बोगनवेलिया के प्लांट के ऊपर। बोगनवेलिया में तो खैर अभी फ्लावरिंग सारे ख़त्म हो चुके हैं, लेकिन ये जो परसुलेन के जो प्लांट है, मैंने इसके बोगनवेलिया की सॉइल के अंदर सारी कटिंग्स मैंने लगा दी थी और अभी जैसे कि देख रहे हो पूरे भर भर के फ्रेंड्स ये जो प्लांट है मुझे फ्लावरिंग्स दे रहे हैं। तो बहुत ही सुंदर ये फ्लावर्स मुझे खिल रहे हैं। ये जो प्लांट है फ्रेंड्स परसुलेन का, ये मेरे एक फ्रेंड ने मुझे गिफ्ट दिया था और बस दो तीन कटिंग्स मैं मुझे गिफ्ट दी थी और बाद में धीरे धीरे करके फ्रेंड्स मैंने ये प्लांट को डिवाइड किया और ये प्लांट कुछ ये हिसाब से अभी मानसून की सीज़न में भी मुझे बहुत ही अच्छी ब्लूम्स दे पा रहा है। और गार्डन का सेटअप भी आप देख लीजिए, जो पहले की तरह फ्रेंड्स मैंने थोड़ा थोड़ा अरेंज कर दिया है। यहाँ एक साइड पे फ्रेंड्स मैंने ये पार्टीशन नहीं रखा है, एक साइड पे रखा है क्योंकि ये पेंडिंग है, ये मैंने नीचे रखा है और बाद में मैंने झूला भी बीच में नहीं रखा है। तो ये सारी चीज़ें धीरे धीरे आती रहेगी क्योंकि संडे का दिन एक था काम करने के लिए, लेकिन तब मैं थोड़ा सा बिज़ी था इसलिए नहीं हो पाया। और जैसे कि देख रहे हैं फ्रेंड्स, हमारी जो मॉर्निंग ग्लोरी है, मॉर्निंग ग्लोरी के ऊपर भी फ्लावरिंग्स आना स्टार्ट हो चुके हैं। हर एक नोड एरियाज पे ये प्लांट मुझे फ्लावरिंग्स दे रहा है, जैसे कि देख रहे हो हर जगह से ये प्लांट मुझे फ्लावरिंग्स दे रहा है और बहुत ही बढ़िया ये फ्लावरिंग्स मुझे प्रोड्यूस करके दे रहा है। अब आगे चलते हैं फ्रेंड्स, आगे भी मेरे कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो बहुत ही अच्छे फ्लावरिंग्स दे रहे हैं। फिलहाल जो हमारे हाइबिस्कस है, हाइबिस्कस के ऊपर कोई भी ज़्यादा फ्लावरिंग्स नहीं हो रही है। मे बी फ्रेंड्स बारिश के कारण यानी कि मानसून की सीज़न जो होती है तब ज़्यादा बारिश का पानी जाने की वजह से, सनलाइट की कमी की वजह से ये जो आ, हमारे हाइबिस्कस है ये थोड़े से फ्लावरिंग स्टॉप कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही क्लाइमेट में थोड़ी सी सनलाइट निकलेगी, गर्माहट निकलेगी, तो ये जो हाइबिस्कस है यही हाइबिस्कस आपके बहुत ही अच्छे ब्लूम्स करना स्टार्ट कर देंगे। लेकिन फिर भी थोड़े थोड़े हाइबिस्कस जो है मेरे ब्लूम्स दे ही रहे, जैसे कि देख रहे हैं बहुत ही सुंदर फ्लावर यहाँ पे निकला हुआ है। और पीछे ये जो छोटे छोटे हमारे जो देसी हाइबिस्कस है उसके ऊपर फ्लावर्स आते रहते हैं। और पीछे ये जो देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये जो हमारा प्लूमेरिया पुदीका का प्लांट है, ये भी फ्लावरिंग्स दे रहे हैं। लेकिन हमारे जो टिपो टिकोमा के जो प्लांट है वो बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग्स दे रही है मानसून की सीज़न में भी। वैसे तो टिकोमा के जो प्लांट होते हैं फ्रेंड्स, ये हमेशा समर सीज़न में बहुत अच्छे फ्लावरिंग्स देते हैं, लेकिन समर सीज़न और मानसून सीज़न में सिर्फ एक ही चीज़ का डिफरेंस होता है, वो है ह्यूमिडिटी का। मानसून में आपको ह्यूमिडिटी बहुत अच्छी मिल जाती है, जिसकी वजह से आपकी ये जो समर सीज़न के प्लांट है वो ब्लूम्स आराम से दे पाते हैं। बाद में हमारे जो स्पाइडर लिली वगैरह के जो प्लांट है ये भी बहुत ही अच्छे ब्लूम्स कर रहे हैं। मैंने आप सभी को बताया था फ्रेंड्स कि ये जो केज का काम चल रहा था, केज के काम के दौरान मेरे जो कोलियस है वो थोड़े से डिस्टर्ब हुए थे, टूट फूट गए थे, तो मैंने ये प्लांट को भी थोड़ा सा सही किया है। जैसे कि देख रहे हो ये जो हमारे कोलियस है ये सही है, लेकिन ये जो प्लांट है ये स्ट्रेस में लग रहा है, ये ठीक से ग्रो नहीं हो रहा है, इसके सारे लीव्स कर्ल हो चुके हैं, मे बी बारिश के पानी की वजह से इसके जो रूट सिस्टम है वो डैमेज हो चुके हैं, इसलिए ये जो प्लांट है ये रेस्पॉन्ड नहीं कर पा रहा। तो ये एक प्लांट मेरा प्रॉब्लम है। बाकी जितने भी कोलियस है वो सही है, लेकिन थोड़े से बेंड हो चुके हैं, क्योंकि यहाँ पे जो काम चलता है केज का तब थोड़ी बहुत तो प्रॉब्लम आने ही वाली है। यहाँ पे जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड्स, ये मेरा हाइबिस्कस बहुत ही अच्छे ब्लूम्स कर रहा है। ये हमारा ड्वार्फ हाइबिस्कस है, यानी कि छोटा रहता है ये प्लांट और बहुत सारे फ्लावर्स निकालता रहता है। हमारे जो मैरीगोल्ड्स है, अभी तक मैरीगोल्ड्स ने फ्लावरिंग्स नहीं दी है, तो मे बी फ्रेंड्स विंटर्स तक तो मुझे वेट करना ही होगा। बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि मैरीगोल्ड्स या तो कोई भी प्लांट फ्लावरिंग्स नहीं देता, फ्लावरिंग्स नहीं देता, लेकिन आप में पेशेंस होना ज़रूरी है।
आप अपने प्लांट के पीछे जो ट्रीटमेंट कर रहे हो नॉर्मल ट्रीटमेंट कीजिए, ज़्यादा ओवर फर्टिलाइजेशन मत दीजिए। अगर ज़्यादा फर्टिलाइज़र दे दिया तो भी प्लांट को दिक्कत हो सकती है। जब तक आपका प्लांट ग्रो हो रहा है तब आप खुश रहिए, प्लांट के ऊपर से लीव्स निकल रहे हैं, प्लांट हेल्दी हो रहा है, ये चीज़ आप खुश देख के खुश हो जाइए कि आपका प्लांट अभी भी ज़िंदा है और हेल्दी है। फ्लावरिंग ज़रूर देगा ये प्लांट आगे चल के, तो आप थोड़ा सा पेशेंस रखिए। तो ये हिसाब से थोड़े थोड़े जो प्लांट है मेरे या फ्लावरिंग्स कर रहे हैं। और हमारे जो डबल चांदनी का प्लांट है ये भी बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग्स कर रहा है। ये जो हमारे अलमंडा है ये भी बहुत ही सुंदर ब्लूम्स दे रहे हैं अभी। तो ये सारे प्लांट्स फ्रेंड्स हमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग्स दे रहे हैं। फाइनली फ्रेंड्स हमारे जो रोजेज़ है, रोजेज़ भी बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग्स दे रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है इसके कलर्स देखिए, पिंकिश वाइट कलर के ये जो मेरे मिनिएचर रोज़ है बहुत ही सुंदर दिख रहे हैं। और पीछे ये जो देख रहे हैं ये सारे हमारे देसी रोज़ के फ्लावर्स है जो बहुत ही अच्छी खुशबू फैलाते हैं। बात आ जाएगी फ्रेंड्स के मानसून की सीज़न में ग्रोथ पीरियड होती है हमारे रोजेज़ की। तो रोजेज़ के ऊपर ग्रोथ लाने के लिए सबसे पहले तो हमें कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान देना है। तो सबसे पहली चीज़, अगर आप कोई भी नया रोज़ प्लांट लाते हो मानसून की सीज़न में तो आराम से आप ये प्लांट को लगा सकते हो। ये इसकी बेस्ट सीज़न होती है, ग्रोइंग सीज़न होती है। सिर्फ रोजेज़ ही नहीं, कोई दूसरे प्लांट भी अगर आप लाते हो तो वो दूसरे प्लांट भी आराम से ग्रोथ करना स्टार्ट कर देंगे। तो ये एक चीज़ सबसे बेनिफिट होगी मानसून की सीज़न में, तो आप प्लांट ला सकते हो। दूसरा इंपॉर्टेंट स्टेप आपको ये फॉलो करना है कि रोजेज़ के ऊपर FUNGICIDE का स्प्रे करना है। अगर आप केमिकल FUNGICIDE का स्प्रे करते हो तो हफ्ते में एक बार करिए, अगर आप BIO FUNGICIDE का स्प्रे करते हो तो हफ्ते में दो बार करिए। तीसरा इंपॉर्टेंट स्टेप आपको फॉलो करना होगा वो है इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करना। मानसून की सीज़न में भी प्लांट के ऊपर इंसेक्ट्स लग सकते हैं, पत्ते वाले, पत्ते खाने वाले कीड़े लग सकते हैं, माइट्स लग माइट्स लग सकते हैं, थ्रिप्स लग सकते हैं। तो ये बहुत सारे अलग-अलग कीड़े होते हैं जो आपको मारने ही होंगे, इंसेक्टिसाइड के स्प्रे करना ही होगा। इंसेक्टिसाइड में फ्रेंड्स आप रोगोर इंसेक्टिसाइड का स्प्रे कर सकते हो, इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे कर सकते हो। तो ये कुछ ऐसे इंसेक्टिसाइड है जो आपके प्लांट के ऊपर आराम से असर करेंगे और आपके प्लांट को बचा के रखेंगे। अब ये तो बेसिक चीज़ हो गई जो आपको करनी है। अब फाइनल जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है वाटरिंग। वाटरिंग कैसे करनी है? देखिए, पानी जब भी मैं बात करता हूं तो हमेशा प्लांट को पानी की रिक्वायरमेंट हमेशा ज़्यादा होती है, खास करके जब तक मैं रोजेज़ की बात करता हूं तो रोजेज़ को पानी की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। लेकिन रोजेज़ को ऐसी वाटरिंग चाहिए जो जिसका वाटर फ्लो सही हो, यानी कि जो भी पॉट के अंदर आप पानी देते हो वो पॉट के अंदर से पानी बहुत ही जल्दी ड्रेन आउट हो जाना चाहिए। यानी कि बारिश की सीज़न में अगर आप पानी डालते हो तो पूरे पूरे दिन तक मिट्टी मॉइस्ट रहती है। फॉर एग्जांपल मैं अपनी ही बात कर देता हूँ, मैंने आज सुबह फ्रेंड्स मैंने अपने प्लांट के अंदर बहुत अच्छी वाटरिंग की, लेकिन अभी अगर मैं चेक करूंगा तो मेरे प्लांट की सॉइल अभी भी मॉइस्ट है। अगर कल सुबह तक प्लांट की सॉइल कुछ ऐसे मॉइस्ट रही तो बाद में कल सुबह मैं ये प्लांट के अंदर पानी नहीं दूंगा।
ये चीज़ आप ध्यान रखिए। और जब भी फ्रेंड्स आप इसको पानी देते हो तो पानी इस तरह फ्रेंड्स सॉइल के अंदर से निकल जाना चाहिए कि ऊपर तो पानी रुकना ही नहीं चाहिए लंबे टाइम तक। यानी कि अगर आपने पानी डाला, अगर पानी 10 मिनट 15 मिनट 20 मिनट तक ऊपर अगर भरा हुआ रहता है तो बाद में आपके जो प्लांट की जो पॉटिंग सॉइल है, आपका जो पॉट है, उसका ड्रेनेज फैसिलिटी बहुत ख़राब है। तो ये चीज़ आपको करनी सबसे इंपॉर्टेंट है कि मानसून की सीज़न में आप अपने पॉट के ऊपर अच्छे खासे ड्रेनेज होल्स कर दीजिए, या तो आपने प्लांट की पॉटिंग सॉइल चेंज कर दीजिए, प्लांट को बाहर निकालिए, sand and compost, only sand and compost, मिट्टी मिक्स नहीं करनी है। जो पॉटिंग सॉइल में बता रहा हूँ, आप 70 परसेंट जितनी सैंड ले सकते हैं, 30 परसेंट जितना आपको कॉम्पोस्ट लेना है। ये जो मिक्सचर है, ये मिक्सचर में आप अपने रोजेस को लगा दीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स आप अपने प्लांट को बहुत अच्छी ग्रोथ ला सकते हैं, क्योंकि पानी का ड्रेनेज बहुत अच्छा हो जाएगा। पॉट के अंदर भी फ्रेंड्स तीन से चार होल कम से कम, ये जो मिट्टी का गमला है उसके अंदर तीन से चार होल करना ज़रूरी है। और अगर आप प्लास्टिक के गमले में ये प्लांट को ग्रो कर रहे हो तो एक नर्सरी पॉट में ग्रो करिए, यानी कि नर्सरी पॉट एक ऐसा पॉट होता है जिसके अंदर बहुत सारे होल्स ऑलरेडी किए हुए होते हैं। तो ऐसे पॉट में फ्रेंड्स आप अपने प्लांट को लगा सकते हो। अब फर्टिलाइज़र की बात कर देता हूं कि प्लांट को कौन-कौन से फर्टिलाइजर्स की ज़रूरत होती है। अब फर्टिलाइजर्स फ्रेंड्स आपको स्टेज वाइज देने होते हैं। सबसे पहले जब जब भी आपका प्लांट छोटा रहता है, जब आपने प्लांट को ग्रो किया हुआ होता है, तब अचानक आप अपने प्लांट को फर्टिलाइजर्स मत दीजिए। सबसे पहले प्लांट के ऊपर ग्रोथ आने दीजिए। जब आपको लगे कि आपके प्लांट के ऊपर ग्रोथ आ चुकी है, नए नए लीव्स निकल चुके हैं, उसके बाद फ्रेंड्स आप उसको फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। फर्टिलाइज़र में फ्रेंड्स आप बारह इकसठ ह्यूमिक एसिड और TRICHODERMA का एप्लीकेशन करते रहिए। बारह इकसठ फ्रेंड्स हमें हफ्ते में एक बार एक ग्राम, ओनली वन ग्राम, अगर आपका प्लांट छोटा है तो एक ग्राम बारह इकसठ हफ्ते में एक बार आप अपने प्लांट की सॉइल के अंदर अप्लाई कर सकते हो। आपको दो ग्राम ह्यूमिक एसिड लेना है, अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। अगर आपको TRICHODERMA लेना हो तो ले सकते हो। केमिकल FUNGICIDE नहीं लेना है, केमिकल FUNGICIDE बार बार यूज़ नहीं करना होता। अगर आप TRICHODERMA लेते हो तो सबसे बेस्ट चीज़ है, लेकिन केमिकल FUNGICIDE अगर आप डालना चाहते हो तो पंद्रह बीस दिन में एक बार अपने प्लांट की सॉइल के अंदर डाल सकते हो, उससे ज़्यादा भी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो फर्टिलाइज़र है बारह इकसठ, ये बारह इकसठ आपको हफ्ते में एक बार डालते रहना है जब तक आपके प्लांट के ऊपर न्यू शूट्स, न्यू लीव्स सारे ज़्यादा डेवलप नहीं हो जाते। ये प्रोसेस आपको कंटिन्यू रखना है। तो अबाउट समझ लीजिए महीने डेढ़ महीने तक फ्रेंड्स आपका जो प्लांट है ये बारह इकसठ पे जिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको अपने प्लांट को मैग्नीशियम देना स्टार्ट करना होगा। जैसे ही आपके प्लांट के ऊपर लीव्स निकलना स्टार्ट हो जाए तब आपको अपने प्लांट को मैग्नीशियम प्रोवाइड करना होता है। तो बारह इकसठ के साथ आप मैग्नीशियम भी बाद में ऐड कर सकते हो। तो मैग्नीशियम हमें दो ग्राम लेना है, मैग्नीशियम सल्फेट या तो मैग्नीशियम नाइट्रेट। अगर मैग्नीशियम नाइट्रेट लेते हो तो एक ग्राम लीजिए, मैग्नीशियम सल्फेट लेते हो तो दो ग्राम लीजिए, दो ग्राम मैग्नीशियम सल्फेट, दो ग्राम बारह इकसठ, दोनों को मिक्स करके हफ्ते में एक बार आप अपने प्लांट की सॉइल के अंदर इसका एप्लीकेशन कर सकते हो। जो फर्टिलाइज़र ये कंटिन्यूस आप अपने प्लांट के ऊपर अप्लाई करते रहिए और जब आपको लगे कि आपका जो प्लांट है वो और नई ग्रोथ निकलना स्टार्ट कर लिया है इन्होंने और ज़्यादा शूट्स निकल रहा है, तब फ्रेंड्स आप अपने प्लांट के ऊपर बैलेंस एनपीके का स्प्रे कर सकते हो। ये बारह इकसठ और जो मैग्नीशियम सल्फेट का आप जो फ़ूड दे रहे हो प्लांट को, वो आपको 25 दिन के बाद आपको एनपीके का वो फ़ूड देने के 25 दिन के बाद आपको एनपीके का स्प्रे करना है। बैलेंस एनपीके 19 या तो 20 वाला बैलेंस एनपीके का स्प्रे करिए, इससे फ्रेंड्स आपके जो प्लांट के ऊपर बहुत सारे फ्लावर्स निकलना स्टार्ट हो जाएँगे। तो ये हिसाब से फ्रेंड्स आप अपने प्लांट को ट्रीट कर सकते हो। ये मैंने एक सिंपल तरीका बताया है, लेकिन फिर भी अगर आप डिटेल में सारी फर्टिलाइजेशन की रिलेटेड वीडियोस जानना चाहते हो तो मेरा एक दूसरा चैनल है Mj Gardening करके। वो चैनल के ऊपर फ्रेंड्स मैंने स्टेप बाय स्टेप प्लांट को कैसे फर्टिलाइज करना है वो सारी चीज़ें मैंने बताई है, और वो प्लांट कौन सा है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि देख रहे हो वो प्लांट ये है। ये प्लांट को फ्रेंड्स मैंने बेर रूट किया था। बेर रूट करके फ्रेंड्स मैंने ये प्लांट को ये मिट्टी के अंदर लगाया था, और बाद में फ्रेंड्स मैंने स्टेप बाय स्टेप ये प्लांट को फर्टिलाइजर दिया था। फर्टिलाइजर देने के बाद बाद प्लांट ने एक बेजल शूट भी डेवलप कर दी है। जैसे कि देख रहे हो ये एक बेजल शूट है, प्लांट के ऊपर फ्लावरिंग्स भी आ रहे हैं, प्लांट के ऊपर सारे नए लीव्स जनरेट हो चुके हैं। तो प्लांट की ओवरऑल कंडीशन अभी बहुत अच्छी है। तो अगर आपको डिटेल में सारी फर्टिलाइजेशन की इंक्वायरी चाहिए, डिटेल में सारी फर्टिलाइजेशन का इंफॉर्मेशन चाहिए, तो बाद में वो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, और वो चैनल में मैंने सारी डिटेल्स दी है। और अभी भी फ्रेंड्स ये प्लांट के पीछे मेरी लाइव वीडियोस आने वाली है, एक दो दिन के अंदर मैं इसको फिर से फर्टिलाइज़र दूंगा, वो भी फ्रेंड्स मैं आपको शेयर करूंगा वो चैनल पर वो वीडियो कौन कौन से फर्टिलाइज़र आगे मैं ये प्लांट में अप्लाई करूँगा। तो प्लीज़ आप वो चैनल देख लीजिए अगर आप रियली इंटरेस्टेड है रोजेस ग्रो करने में। अब एक चीज़ फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूं कि रोजेस को अगर आपको लगाना हो तो एक चीज़ ध्यान रखिए कि 100% ऑर्गेनिकली अगर आप रोजेस के ऊपर इतने सारे फ्लावर्स लाना चाहते हो तो बाद में पॉसिबल नहीं है। थोड़े से फ्रेंड्स आपको केमिकल का सपोर्ट लेना होगा, क्योंकि क्योंकि रोज़ एक ऐसा प्लांट है जिसको ओवरऑल सारे न्यूट्रिशंस चाहिए, बहुत सारे फर्टिलाइजर्स चाहिए, लेकिन लिमिटेड डोज में और करेक्ट टाइम पे। ये चीज़ ध्यान रखिए। जब मैं ये चीज़ बोलता हूँ कि रोजेज़ एक बहुत, जिसको बहुत ज़्यादा अलग अलग फर्टिलाइज़र्स चाहिए, लेकिन ये एक ऐसा प्लांट है कि इसको सारे फर्टिलाइज़र्स चाहिए एक लिमिटेड डोज में और सही समय पे। सही समय पे सही फर्टिलाइज़र जाएगा ये प्लांट में, तो बाद में ये प्लांट आपका सक्सेसफुली ग्रो हो पाएगा। तो यही एक सीक्रेट है फ्रेंड्स मेरे रोजेस में। अब मैंने ये जो प्लांट है, ये प्लांट, ये सारे प्लांट्स के पीछे मैं लगातार लास्ट विंटर्स से लगा हुआ हूँ। लास्ट विंटर्स को फ्रेंड्स मैंने ये बहुत सारे प्लांट्स लगाए थे और अभी मानसून की सीज़न हो चुकी है, छः सात महीने हो चुके हैं, तो एक दो महीने का काम नहीं है रोज़ ग्रो करना। अगर अभी आप लगाओगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा दिसंबर या तो जनवरी के महीने में। पेशेंस रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, प्लांट की केयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ भी हो जाए आपके, अगर आपको इमरजेंसी बाहर भी जाना पड़े या तो कुछ भी हो जाए, आपकी फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए आपके प्लांट को सेफ रखना, प्लांट की ग्रोथ पे ध्यान देना। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखिए। अगर आप रोज़ेज सीरियसली ग्रो करना चाहते हो तो उसको एकदम प्यार से अपने खुद के बच्चे की तरह आपको इसको ग्रो करना होगा। तो अगर आपको किसी भी टाइप का कंफ्यूजन हुआ फ्रेंड्स ये टॉपिक से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई दूंगा। टिल then के लिए थैंक यू फ्रेंड्स.